लगतार हो रही बारिस से जिले में नदिया उफान पर है नदियों का जलस्तर में लगतार विदी हो रही है ऐसे में निचले इलाकों के रहने वाले लोगों को काफी परसानियों का सामना करना पढ़ रहा है जिस वज़त से बहुत तेजी से बाड का पान निचली इलाकों में फैल रहा है जिले में बागमती नदी हर साल गाय घाट कट्रा और औरोई का परवाहित करती है अभी भी बागमती नदी अपने उफान पर है इलाके के लोग दौसत में हैं इसी बीच मुझपरपूर के गाय घाट में ग्रामिडरो द्वारा खुद ही चर्चरी पूल का निर्मार किया जा रहा है जिसमें लोग खुद से बाड से बचाओ की तयारी कर रहे हैं ताकि जल अस्तर में ज्यादा ब्रिधी होने से आवगमन में ज्यादा समस्या का सामना ना करना पड़े इस गाओं में हर साल साड़क के उपर बाड का पानी गुजरने के कारण आने जाने में लोगों को काफी समस्या होती है यह तस्वीर सुबे की सरकार सच्चाई बया कर रही है सरकार लाख दावे कर ले लेकिन बिकास के बाद एक कागजों में ही सिमट कर रहा जाती है दरसल गाई घाट प्रखंट के सिवा दाह पंचायत वाड नमबर 11 की यह तस्वीर यहां सेकडों लोग रहते हैं दरजनों घर है और इलाका निचले अस्तरपन होने की वज़ा से बाड का पानी तेजी से फैल रहा है लेकिन ग्रामिडों के सूद लिने वाला कोई नहीं है ग्रामिडों खुद से चड़चरी पूल बनाने के मजबूर हैं देखिए ग्रामिडों ने क्या कुछ कहा गाउं वालों ने आने जाने के लिए ये सड़क है जिस पर पानी चड़ गया है अब जब यहां के लोगों को आने जाने में समस्या का सामना करना पड़ता है तो मजबूरन लोग चड़चरी पूल का निर्मार कर रहे हैं ताकि लोग इस पर से उस पर तक जा सके। क्या नाम हुआ चलने के रास्ता नहीं है चारु तरह से घिर कहा हैं और अभी तक जनपर्थिनिदी या सरगार के दोरे किस तरह की स्थिति पैदा वाजाती है तो आप लोग खुद से चचरीपूल बना रहे हैं और चलते हैं कौन सा ये पंचायत है सिद्धा पंचाट के महास्वारा गाउं के तोला है कौन सा तोला है गठोली आपका क्या नाम हुआ अच्छा वाट सदस है अच्छा वाट सदस्या